हेलो, मैं Dr. Rao, मैं एक प्लास्टिक सर्जन हूँ और आप जानते हैं हम जेनिटो एस्थेटिक सर्जरी अपने क्लिनिक में करते रहते हैं गुड़गांव में। इसी सिलसिले में जेनिटल से रिलेटेड मैं आज एक वीडियो बना रहा हूँ, P*nis Massage करने का फ़ायदा। जो पैरेलल मेडिसिन हैं, जैसे आयुर्वेदिक है, जो मेडिसिन है, उसमें लोग इस पे बड़ा जोर दिया जाता है कि आप इस तेल से मालिश करें तो penis में ये फ़ायदा होगा, उसकी इरेक्शन में फ़ायदा होगा और ये ज़्यादा बेनिफिशियल है ये वाला तेल। जबकि जो मेडिकल साइंस है, जो कि allopathy है, वो इसकी तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देती, वो इसमें कुछ भी नहीं कहती। तो हम आज जानेंगे कि दोनों में से कौन सी सही है या कोई बीच में मिडिल पाथ है। एक्चुअली बहुत से आप ऐड देखेंगे, बहुत सी जगह देखेंगे कि ये वाला ऑयल लगाने से ये हो जाता है, ये वाले ऑयल लगाने से ये हो जाता है। लेकिन इसकी सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है कि ऑयल इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी कि मसाज इंपॉर्टेंट है। मतलब डेफिनेटली फ़ायदा होता है। और अब ये allopathy भी, इसमें भी पेपर्स छपने लगे हैं कि penis में मसाज करने का फ़ायदा होता है, लेकिन उसमें ऑयल का बहुत ज़्यादा रोल नहीं है कि आप ये वाला ऑयल यूज़ करेंगे कि दूसरा ऑयल यूज़ करेंगे। मसाज का फ़ायदा है। वो कैसे फ़ायदा होता है कि बेसिकली ऑयल जब यूज़ किया जाता है तो हमारा ये मानना है कि आप जिस इलाके में रहते हैं वहाँ पर जो ऑयल कॉमनली पैदा होता है या वहाँ पे जो जिसकी फसल होती है, यानी नॉर्थ इंडिया में मस्टर्ड ऑयल है, साउथ इंडिया में कोकोनट ऑयल है। हालांकि मैं इंडिया में कोकोनट ऑयल ही ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ क्योंकि ये बेटर है एज ए करियर। इसके अंदर आप कुछ भी कैरियर है, इसके अंदर कुछ और भी केमिकल्स डाल सकते हैं और ये बहुत बढ़िया मसाज करता है। जब आप कोकोनट ऑयल से मसाज करते हैं तो उसके साथ वो बेसिकली स्किन पे फ्रिक्शन का काम कम कर, फ्रिक्शन कम कर देते हैं। यानी जब आप मसाज करेंगे तो आपका हरा हाथ आराम से उस पर चलेगा। तो जब आप मसाज करते हैं तो उसमें दो एक्शन आप जरूर करें। जैसे ये penis है तो इसको नीचे से ऊपर की ओर खींचें। इसको करने से क्या होता है, जो लॉन्गिट्यूडनल वेसल्स हैं जो नीचे से पेट के अंदर से penis में जा रही है वो रिलैक्स होती है, उनका डायमीटर बड़ा होता है और penis बाहर की ओर खींचता है। तो जब लिंग में तनाव की कमी आती है तो मैंने पहले बताया था कि इससे लिंग में सिकुड़न आ जाती है। तो जब आप ऐसे मसाज करते हो तो penis को ये सिकुड़ने नहीं देता और जो उसकी लंबी वेसल्स है नीचे पेट के अंदर से जो सीधा penis के अंदर जा रही है उसको रिलैक्स करता है, उसके अंदर ब्लड फ्लो को बढ़ाता है। जबकि दूसरी मूवमेंट है कि penis को पकड़ के आप इस तरह से नीचे से ऊपर की ओर रोल करो अपने में अच्छे से तेल लगा के, जो भी आप ऑयल यूज करना चाहते हैं। अभी बाद में बताऊंगा कि ऑयल को किस तरह से यूज करना है, लेकिन मान लो आप कोकोनट ऑयल यूज करें तो नीचे से ऊपर की ओर इस तरह से penis को मसाज करते जाएं। इससे जो एक तो मैंने पहली वाली मसाज से बताया जो लंबी वेसल्स है वो ठीक होती है और ऐसे मसाज करने से उसके साइड में भी ब्लड फ्लो बेहतर होता चला जाता है। इसमें ज़्यादा रोल मालिश करने का है। मालिश करने से एक तरह की स्टिमुलेशन मिलती है penis को, एक तरह से उनकी वेसल्स को जब वो हिलती हैं या उनको रिलैक्स होती है, उसके अंदर जो वेस्ट, जो टॉक्सिक केमिकल्स इकट्ठे हो जाते हैं penis के, वो भी वहाँ से निकल जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि जो पहलवान लोग होते हैं वो बड़ी मालिश कराते हैं क्योंकि उनकी मसल्स में टॉक्सिन्स इकट्ठे हो जाते हैं, मालिश करने से वहाँ पे फ्लश आउट हो जाते हैं, मसल्स रिलैक्स करती है। हमें यही बात penis में, खासतौर पे penis में किन लोगों को फायदा करेगी मसाज? नॉर्मल लोगों को हमेशा फायदा करेगी जिनको कोई erectile dysfunction की प्रॉब्लम नहीं है, यानी नपुंसकता की प्रॉब्लम नहीं है। माइल्ड नपुंसकता में भी फायदा करेगी, उसमें आप इसको रेगुलरली मसाज करोगे आपको ज़रूर फायदा मिलेगा। लेकिन यह है कि मसाज जो है पाँच छः महीने चलनी चाहिए। मॉडरेट में कुछ हद तक फायदा करेगी, सीवियर में फायदा कुछ नहीं करेगी, लेकिन उसको और ज़्यादा सिकुड़ने नहीं देगी, penis को छोटा नहीं होने देगी। तो अगर आप कोई भी ट्रीटमेंट कराना चाहते हैं उससे पहले कम से कम मसाज तो अपने घर पे शुरू कर ही दें। अब हमने बताया कि मसाज जब हम करते हैं तो ऑयल तो बहुत ही कम बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब होता है, तो ऑयल एक तरह का कैरियर है, उसके अंदर आप कुछ चीज़ डाल भी सकते हैं। क्या डाल सकते हैं? घर की मैं बातें बता रहा हूँ, बजाय कि आप इधर उधर के ऑयल यूज़ करें, सिंपल ऑयल यूज़ करें। उसके अंदर क्लोव यानी लौंग, एक दो लौंग पीस के डाल लें। क्लोव क्या होता है, वो जब जाता है वो एक नर्व्स जो है penis की उनको भी स्टिमुलेट करता है, तो उससे ज़्यादा अच्छी सेंसेशन आती है, ज़्यादा इरेक्शन होती है। तो क्लोव आप डाल सकते हैं, लौंग को पीस के उस नारियल तेल में डाल सकते हैं। और साथ में विटामिन ई के कैप्सूल्स, क्योंकि ये भी blood circulation बढ़ाते हैं। विटामिन ई के कैप्सूल ईवियन के नाम से आते हैं, हरे रंग के कैप्सूल होते हैं, उसमें छेद करके दो कैप्सूल उस जो भी आपने ऑयल लिया है हंड्रेड एम एल उसमें निचोड़ लें और फिर उससे मसाज करें penis को। penis को मसाज करने से पहले ऑयल को हल्का सा कोसा सा गर्म कर लें, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का सा गर्म कर लें और उससे मसाज करें, क्योंकि गर्म करने से क्या होता है, ऑयल की डेंसिटी कम हो जाती है, मतलब वो थोड़ा सा उसका और भी वो लगाने में इजी हो जाता है और उसके थ्रू वो स्किन के पोर्स के अंदर कुछ जा सकता है। तो आप उसको हल्का सा गर्म कर लें, उससे ज़रूर फायदा होगा। और जो ब्लड वेसल्स हैं वो गर्म होने पे, उस एरिया के गर्म होने पे वो फैलते हैं। हम चाहते हैं कि वहाँ पे ज़्यादा ब्लड आए। जब आप penis की मसाज करते हैं तो ज़्यादा ब्लड आता है और साथ में अगर उसको गर्म भी करेंगे तो वो penis को भी हल्का सा गर्म करेगा, तो ब्लड फ्लो, ब्लड वेसल्स बढ़ जाएंगी। बढ़ने क्यों हम चाह रहे हैं? ताकि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड फ्लो हो। आप जानते हैं ब्लड फ्लो से ही इरेक्शन आता है। तो हमने विटामिन ई के दो कैप्सूल डाले, हमने क्लोव ऑयल डाला, मैंने आपको मूवमेंट बता दी, अंदर से बाहर की ओर खींचना है, गोल गोल घुमाना है, ये आप कोकोनट ऑयल में कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा जो ऑयल्स हैं दुनिया भर के मिल रहे हैं वो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं करेंगे। अगर आप उनको यूज़ करना चाहते हो, मैं ये नहीं कह रहा कि आप उनको यूज़ नहीं करो, यूज़ कर सकते हैं आप उनको, लेकिन जो फ़ायदा होगा वो जो मैंने बताया है उससे आपको बेहतरीन फ़ायदा होगा। ज़रूरत नहीं है कि आप बिना बात के ऑयल खरीद के और उनको यूज़ करो। दूसरा प्रॉब्लम ये आती है जब इस तरह के आप एड्स देखते हैं या कोई ऑयल कहता है कि हम ऐसा हो जाएगा, लगाने के बाद वैसा हो जाएगा, जब आप लगाते हो तो ऐसा कोई बहुत फ़ायदा नहीं होता। मैंने कभी भी ये नहीं कहा कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन होगा तो पूरी तरह मसाज से ठीक हो जाएगा। मैंने क्या कहा कि अगर माइल्ड ईडी होगा, थोड़ी सी नपुंसकता है, तो वो उसमें फ़ायदा होगा और ये लिंग को सुकड़ने नहीं देगा। और जो लोग नॉर्मल है उनमें इरेक्टाइल डिसफंक्शन आने की संभावना को बहुत कम कर देता है। तो बेनिफिट ये है कि बजाय ये हेल्दी एक्सरसाइज है, यानी जैसे आप एक्सरसाइज करते हैं ताकि आप हेल्दी रहें, तो आप Penile massage करते हैं ताकि आपका penis हेल्दी रहे। एक बार बीमार होने के बाद जिसको हार्ट अटैक हो गया, अब वो पुशअप करेगा तो हार्ट अटैक ज़्यादा ही हो जाएगा या बहुत फ़ायदा उसको नहीं होगा। इसी तरह से कि अगर अगर सीवियर ईडी होगी, आप दवाइयों से भी ठीक नहीं हो रही, तो फिर आप Penile massage कितनी करते रहें, उससे ये नहीं है कि आपकी नपुंसकता दूर हो जाएगी। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है जिसमें मैंने बताया कि उसके साइज़ में वो बहुत ज़्यादा उसको कम नहीं होने देगा। फ़ायदा तो है लेकिन वो इतना फ़ायदा नहीं होता। अब यही जानने की ज़रूरत है कि एक्सपेक्टेशन ठीक रखनी है आपने मसाज से। अगर आपने एक्सपेक्टेशन ऐसे रख ली कि भाई अब तो मैंने आ, मसाज कर ही लिया, अब तो मैं ठीक हो ही जाऊंगा एक दो महीने में, ऐसे नहीं है। ये आदत पहले से ही डालें आप कि जब तक प्रॉब्लम नहीं है तभी मसाज करना शुरू कर दें, प्रॉब्लम आएगी नहीं। और अगर हल्की सी आई है तो वो दूर हो जाएगी, लेकिन अगर बीमारी लंबी हो चुकी है, पुरानी हो चुकी है, तो Penile massage से ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता। मैंने आपको बताया, लेकिन फिर भी आपको करनी है। क्यों करनी है? क्योंकि अगर मान लो हमने उसमें पेनाइल इम्प्लांट डालना है या हमने उसमें पी शॉट देने हैं, तो वो कम से कम penis का साइज, उसकी गर्थ तो मेंटेन रखे ना, तो इसलिए आपने करनी ज़रूर है। तो हमने ये आज Penile massage के बारे में डिस्कस किया। हाँ, Penile massage करने के बाद जैसे आपने गर्म हल्का सा तेल करके मसाज की, 10 मिनट मसाज डेली बहुत रहती है। उसके बाद आप उसको गर्म पानी से ही, एकदम से ठंडे पानी से मत नहाएं, गर्म पानी से नहाएं, ताकि जो ब्लड वेसल्स हैं वो थोड़ी देर तक फुलाव में रहे, उनका ब्लड जाता रहे। क्योंकि अगर आप ठंडा पानी डालेंगे तो एकदम से वो फिर सिकुड़ जाएगी, तो फ़ायदा थोड़ी कम देर के लिए होगा। अगर आप गर्म पानी ही डालेंगे तो गर्म पानी से वो काफ़ी और देर तक उसमें से ज़्यादा ब्लड फ्लो penis की ओर जाता रहेगा, जो कि हम चाहते हैं ज़्यादा ब्लड फ्लो जाए और ज़्यादा ब्लड फ्लो वापस आए। वहाँ के जो भी वहाँ पे केमिकल्स हैं, ख़राब केमिकल्स हैं, वो वहाँ से फ्लश आउट हो जाए, निकल जाए। तो ये हमने आपको बताया penis के बारे में किस तरह से यूज़ करनी है, सच में उससे एक्सपेक्टेशन क्या रखनी है। देखिए, किसी भी इलाज का तभी फ़ायदा होता है, तभी आप उसको सही मानते हैं या उसका फ़ायदा ले सकते हैं जब आपको पता हो कितना काम करेगा। अगर आपकी एक्सपेक्टेशंस ही गलत है तो आप निराश हो जाएंगे। तो इस तरह की एक्सपेक्टेशंस ना बनाएं, एक्सपेक्टेशंस ठीक बनाएं, बहुत अच्छी है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो ठीक लगा होगा और आपको समझ में आया होगा।
कि मसाज का फ़ायदा होता है, उसमें थोड़ा बहुत रोल इंग्रेडिएंट्स का भी है, लेकिन मालिश करने का फ़ायदा होता है, इसको अब मेडिकल साइंस भी मानती है। लेकिन आयुर्वेद में उसे बढ़ा चढ़ा के बताया जाता है कि इस वाले ऑयल से करोगे तो ऐसा हो जाएगा, लोहे जैसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, ऐसा नहीं है। थोड़ा बहुत फ़ायदा होता है, लेकिन वो फ़ायदा बहुत है। जैसे एक्सरसाइज करने से ये नहीं है कि आप डेढ़ सौ साल जी जाएंगे, लेकिन जितनी भी जिएंगे हेल्दी लाइफ जिएंगे, ऐसा ही मान के चले आप। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अपना टाइम देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.